हेलो फ्रेंड्स, तो कैसे हैं आप लोग। आज मैं आपको Autoradiography, जो कि biotechnology class ट्वेल्थ का टॉपिक है, चैप्टर ट्वेल्व, मैं आपको Autoradiography से को बताऊंगा। Autoradiography में हम कैसे पता कर सकते हैं किसी इंसान में या किसी भी ऑर्गेनिज्म में डिजीज़ है या नहीं। अब जैसे कोई हमने किसी की सेल ले ली, किसी की भी सेल हो सकती है, और आप जानते हो सेल के अंदर होता है डीएनए, ठीक है। तो इस सेल में और ये डीएनए है, तो इस सेल में हमें पता करना है कि इसमें कैंसरस है या नहीं है, कैंसर है या नहीं है। तो कैसे पता करेंगे? सेल के अंदर को डीएनए को हमने निकाला, निकाला तो ये इसका डीएनए, ये three dash to five dash. मैं आपको दूसरी कॉपी में बताता हूँ, आप इसमें कंफ्यूज हो सकते हो। देखो ऐसे, जैसे हमने डीएनए निकाला तो एक ये और एक ये, ये क्या है, इनकी पोलैरिटी है, एक की three dash to five dash और एक की five dash to three dash, ये इसकी पोलैरिटी है। और इसके क्या है, हाइड्रोजन बॉन्ड्स बोल सकते हैं, जो भी बोल सकते हो आप। तो हम यहाँ पर क्या करेंगे, probe को ऐड कराएंगे। Probe आप जानते हो क्या होता है, आपने पहले चैप्टर सिक्स में पढ़ा है probe को। अब जैसे हम यहाँ पर probe को जोड़ते हैं तो जो probe के सीक्वेंस होते हैं ना, वो इसके सीक्वेंस से कॉम्प्लीमेंट्री होते हैं, इसलिए probe क्या होगा, probe यहाँ पर ऐड हो जाएगा, ठीक है। और इसका एक्सप्रेशन भी दिख जाएगा हमको, ठीक है। अब मान लो एक probe को हम यहाँ दिखा रहे हैं तो यहाँ पर भी दिख जाएगा। अब मान लो यहाँ पर कोई म्यूटेड जीन होती होती जैसे हम चेक करते हैं यहाँ पर म्यूटेड जीन होती तो probe यहाँ पर ऐड नहीं होता। Probe यहाँ पर ऐड क्यों नहीं होता, क्योंकि जो इसके सीक्वेंस है ना म्यूटेटेड जीन के, वो तो बदल गए हैं। अब probe के मान लो इसके क्या होता है ए टी, तो इसका क्या हो जाएगा टी ए, इनका तो ऐसे हो गया। और यहाँ पर क्या हो, यहाँ पर हो गया जी सी, और यहाँ पर तो टी ए ही आएगा। तो इसके सीक्वेंस बदल गए ना, तो ये यहाँ पर जाकर ऐड नहीं होगा, जिससे हमें क्या पता चल जाएगा कि इस जो कह रहा है इस सेल में या इस ऑर्गेनिज्म के अंदर कैंसर है, इसे पता चल जाएगा। तो इसी को बोलते हैं Autoradiography से हम डिटेक्ट कर लेते हैं किसी ऑर्गेनिज्म में कोई डिजीज़ है या नहीं। थैंक यू गाइस, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। आप देख सकते हो इसमें आप सोच रहे होगे और क्या लिख रहा है फालतू का, कुछ नहीं है। ये दो का ऐड हो गया तो इसके एक्सप्रेशन आ जाती है, यानी कोई Autoradiography का मतलब ये होता है <clears throat> कि हमें ग्राफ फ्राफ में हमें देखना पड़ती है, ठीक है। और इसका एक्सप्रेशन नहीं है क्योंकि इसमें कोई <clears throat> हाइब्रिडेशन का मतलब कह रहा है कि हाइब्रिडेशन समझ रहे हो, उनको मिल गई वो दोनों, ठीक है। और तो इसमें कोई बात है नहीं जानने वाली। तो अगली वीडियो में मिलते हैं। थैंक यू गाइस, अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।